नागपुर महामेट्रो ने मल्टी मॉडल इंटीग्रेशन के तहत यात्रियों के लिए कई उपाय किए हैं, जिनमें ई बाइक, ई रिक्शा, इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के लिए चार्जिंग पॉइंट, मेट्रो स्टेशन पर फीडर बसें और हर मेट्रो स्टेशन पर यात्रियों के लिए साइकिलों की व्यवस्था की है। ऑरेंज और इक्का लाइन कॉरिडोर यह साइकिल नागरिकों के बीच बहुत लोकप्रिय है। मेट्रो स्टेशन पर खड़ी साइकिलें माई बाइक और वीआरपीएल के स्वामित्व में हैं। ये सभी साइकिलें ऐप पर आधारित है और नागरिक मेट्रो स्टेशन से आसानी से साइकिल ले सकते हैं।
इस साइकिल का उपयोग मेट्रो से यात्रा करते समय साइकिल से मेट्रो स्टेशन से अपने गंतव्य स्थान तक किया जा सकता है और यह साइकिल आपको एक महीने के लिए भी मिल सकती है। मेट्रो स्टेशनों पर उपलब्ध साइकिलें दैनिक, साप्ताहिक और एक महीने के लिए उपलब्ध है। दो रुपये चार सौ उनासी पर पाँच सौ निन्यानवे रुपये मासिक प्रति घंटे दर पर उपलब्ध है। खास बात यह है कि मेट्रो स्टेशन पर नागरिक, स्कूल और कॉलेज के बच्चे रोजाना मेट्रो से सफर कर रहे हैं और मेट्रो का सफर पूरा होने के बाद मेट्रो स्टेशन से साइकिल का इस्तेमाल कर रहे हैं। नागपुर मेट्रो रेल परियोजना की ऑरेंज और एक्वा लाइनें हर 15 मिनट में सुबह साढ़े छह बजे से रात नौ बजे तक खुली रहती है। शहर में बड़ी संख्या में साइकिल सवार है जो प्रतिदिन कॉलेज, कार्यालय और अन्य स्थानों से साइकिल से आते जाते हैं। मेट्रो के साथ साथ साइकिल से यात्रा करना अब सुविधाजनक हो गया है। मेट्रो के साथ साइकिल एक पर्यावरण के अनुकूल यात्रा सेवा है जो नागरिकों को लाभान्वित करती है। वहीं खापरी मेट्रो स्टेशन से बुटीबोरी और लोकमान्य नगर मेट्रो स्टेशन से हिंगना और आसपास के इलाकों में फीडर सेवा के रूप में बस सेवा शुरू की गई है, जिससे यात्रियों को काफी फायदा हो रहा है। बुटीबोरी और हिंगना शहर से प्रतिदिन हजारों यात्रियों का आना जाना लगा रहता है।